संगत चाप द्वारा निर्मित वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल भी निकालते हैं। चलिए तीसरा, वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो फॉर्मूला क्या होता है वृत्तखंड के क्षेत्रफल के लिए? तो आर स्क्वायर पाई थीटा बटा में 360 minus one by two sine theta. चलिए अब की बार मैं ये फॉर्मूला यूज कर लेता हूँ, one by two sine theta, ठीक है। ये अभी आपके बुक में फॉर्मूला दिया है और मैं साइन थीटा बटा टू कॉस थीटा बटा टू यूज कर रहा हूँ, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, दोनों आपका ठीक है। मैं इसलिए वो बताता था क्योंकि थीटा का मान कुछ भी हो सकता है आपके बुक में, तो अगर 90 से बड़ा होगा तो आप गड़बड़ कर दोगे, इसलिए मैंने ये किया था, ठीक है। तो आर स्क्वायर, तो आर कितना है आपका इक्कीस है, तो इक्कीस गुना इक्कीस, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर पाई का मान, तो पाई का मान बाईस बटा में सात, थीटा का मान साठ दिया है और बटा में तीन सौ साठ minus one by two sine कितना हो जाएगा साठ डिग्री। तो साइन साठ का वैल्यू आपको पता है रूट थ्री बाई टू होता है, रख देंगे। यहाँ चार सौ इकतालीस ब्रैकेट में देखो, यहाँ सॉल्व करेंगे, यह कट जाएगा छह बार में, दो से काटेंगे तीन और यहाँ पर ग्यारह, तो ग्यारह बटा में इक्कीस minus one by two into root three by two. तो रूट तीन का मान क्वेश्चन में आपके दिया हुआ है वन पॉइंट सेवन थ्री, यही रखेंगे, ठीक है। चार सौ इकतालीस ब्रैकेट के अंदर ग्यारह बटा इक्कीस माइनस का वन पॉइंट सेवन थ्री बटा में दो दूना चार, यही ना होगा आपका। चाहो तो मैं अब यहाँ एलसीएम ले सकता हूँ, चार सौ इकतालीस ब्रैकेट के अंदर एलसीएम हो जाएगा आपका कितना, इक्कीस चौक चौरासी, इसमें इससे भाग करेंगे चार, चार जाके ग्यारह में गुना करेगा चौवालीस माइनस, इसमें इससे भाग करेंगे तो आपका आ जाएगा कितना इक्कीस, और इक्कीस में वन पॉइंट सेवन थ्री से इंटू करो तो आ जाएगा कितना thirty six point three three. चलिए चार सौ इकतालीस गुना में ये सेंटीमीटर स्क्वायर लगाएंगे ना, यहाँ घटाओगे तो आपका आ जाएगा सेवन पॉइंट सिक्स सेवन और बटा में चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको काट देते हैं इक्कीस से इक्कीस बार में और इक्कीस से यह चार बार में, इक्कीस में सेवन पॉइंट सिक्स सेवन से इंटू तो आ जाएगा, यहाँ पे गुना करोगे तो एक सौ इकसठ दशमलव जीरो सात और बटा में चार सेंटीमीटर स्क्वायर। भाग करेंगे इसमें तो आएगा चालीस दशमलव दो छः सात पाँच सेंटीमीटर। तो लगभग मैं इसको चालीस दशमलव दो और छः को हटा के सात कर देते हैं, बाकी को बाकी आगे से मैं डिजिट को हटा देता हूँ। ये आपका आंसर हो गया। Question number.